अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। Maths की ऑनलाइन क्लास में आप सभी बच्चों का welcome है। सभी बच्चे अपनी Maths की कॉपीज़ ओपन कर लीजिए। जैसे कि आप सभी स्टूडेंट्स जानते हैं कि आपका Maths का कोर्स कंप्लीट हो चुका है एस ए टू का, तो अब हम जो चैप्टर एस ए टू में आएंगे उन सभी चैप्टर्स को रिवाइज़ करेंगे। तो चैप्टर नंबर 10 से स्टार्ट करेंगे। चैप्टर नंबर 10 को सबसे पहले रिवाइज करेंगे। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन है find the perimeter of the following. ये जो नीचे फिगर्स दी गई हैं आपको इनका पेरीमीटर निकालना है। जैसे कि मैंने आपको चैप्टर के शुरुआत में भी बताया था कि पेरीमीटर क्या होता है। ये जो पूरी बाउंड्री होती है आपको, यानी ये जो पूरी बाउंड्री होती है किसी भी फिगर की, आपको उसका पूरा मेजरमेंट निकालना होता है कि ये टोटल इसकी कितनी लेंथ है। जैसे फर्स्ट में अगर आप ये फिगर देखेंगे तो ये किसकी है, ये रेक्टेंगल की है फिगर। पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल का भी एक फॉर्मूला होता है और वो होता है two into L plus B. लेकिन अगर आपको फॉर्मूला लर्न ना हो बाय चांस तो आप क्या करेंगे, पेरीमीटर, पेरीमीटर निकालने के लिए आप चारों साइड्स को, जितनी भी साइड्स का की फिगर आपको दी गई है आप उसको ऐड कर लेंगे, सारी साइड्स को, साइड्स की जो भी मेजरमेंट दी गई हैं, तो पैरामीटर निकल के आ जाएगा। तो इस तरीके से ये है, मैं दो तरीके से करूंगी इस क्वेश्चन को। सबसे पहले तो मैं फॉर्मूले से करूंगी कि पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला क्या होता है। पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला होता है two into L plus B, two into L plus B, length plus breadth. ये जो टू है वो इंटू में है, और तो यहाँ पर लेंथ, तो लेंथ है 40 सेंटीमीटर और लेंथ है 40 सेंटीमीटर और ब्रेड्थ है 10 सेंटीमीटर। तो अब इसको फॉर्मूले में पुट करेंगे। 2 लेंथ कितनी है, लेंथ है 40 सेंटीमीटर और ब्रेड्थ कितनी है 10 सेंटीमीटर। तो 40 और 10 कितना हो गया, 50 हो जाएगा। और ये है, जब आप फिफ-, 2 को 50 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, 50 टू ज़ा 100, तो आंसर आ जाएगा 100 सेंटीमीटर। तो ये तो हमने फॉर्मूले से सॉल्व किया है। अब इसका सेकंड मेथड करेंगे। सेकंड मेथड है, अगर आप पेरीमीटर निकालेंगे तो किसी भी फिगर का आपको उसकी सारी साइड्स को ऐड करना है। तो पेरीमीटर निकालेंगे अगर इस फिगर का, तो क्या करेंगे, 40 centimetre plus 10 centimetre plus 40 centimetre plus 10 centimetre. तो जब आप इन्हें प्लस करेंगे, 40 और 10 50, 50 और 40 कितना हुआ 90, 90 और 10 कितना हुआ 100 सेंटीमीटर। तो आंसर आ जाएगा 100 सेंटीमीटर लिख दीजिएगा। आप चाहें तो साइड्स अलग से लिख लीजिए। देखिए ये ए बी है, ये है 40 सेंटीमीटर, ए बी कितनी है 40 सेंटीमीटर, ये लिख लीजिए। बी सी कितनी है, तो बी सी कितनी है, बी सी है ये वाली 10 सेंटीमीटर, और उसके बाद है सी डी, सी डी कितनी है? सी डी है फोर्टी सेंटीमीटर। और ये है यहाँ पर डी ए, डी ए कितनी है? Ten centimetre. तो आप एक ही क्वेश्चन को दो तरीके से कर सकते हैं, जो भी आपको इजी लगे आप उससे कर लीजिए, या तो आप फॉर्मूला याद कर लीजिए पैरामीटर ऑफ रेक्टेंगल का two into L plus B, या फिर अगर आपसे पैरामीटर निकालने के लिए कहा जाए तो सिंपल जितनी भी साइड्स है उनको प्लस कर दीजिए, पैरामीटर आ जाएगा। अब है नेक्स्ट क्वेश्चन बी पार्ट, इसमें आपको इसका पैरामीटर पता लगाना है। अगर आप फिगर देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि ये स्क्वायर है क्योंकि इसकी चारों साइड्स इक्वल हैं। तो स्क्वायर के पैरामीटर का फॉर्मूला होता है फोर इंटू साइड, या तो आप फोर इंटू साइड करके निकाल लीजिए इसका पैरामीटर, या फिर आप चारों साइड्स को, दूसरा तरीका आप क्या कर सकते हैं कि आप चारों साइड्स को ऐड कर लीजिए तो भी पैरामीटर आ जाएगा। तो फर्स्ट लिखेंगे पैरामीटर ऑफ स्क्वायर। तो पैरामीटर ऑफ स्क्वायर कितना होता है? पैरामीटर ऑफ स्क्वायर इसका फॉर्मूला होता है फोर इंटू साइड। जिसको फॉर्मूला पता है तो वो फॉर्मूले से कर लीजिए इसको सॉल्व। और इसकी साइड कितनी है? साइड बराबर है इसकी फाइव सेंटीमीटर। तो क्या करेंगे, फोर को मल्टीप्लाई कर दीजिए फाइव सेंटीमीटर से, तो फोर फाइव ज़ा कितना हुआ, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी सेंटीमीटर आंसर आ गया। या फिर जब आप इसका दूसरा मेथड करेंगे पेरीमीटर निकालने के लिए, सारी साइड्स को ऐड कर देंगे तो तब भी जो आंसर आएगा वो सेम आएगा। दोनों में से जो भी आपको इजी लगे आप उस मेथड से ये सम कर सकते हैं। तो क्या करेंगे, फाइव से पेरीमीटर बराबर कितना हुआ, sum of all sides, sum of all sides, सारी साइड्स का सम करेंगे तो five centimetre plus five centimetre plus five centimetre और plus five centimetre. Four sides थी, हमने चारों को इस तरीके से ऐड करेंगे तो five plus five ten centimetre, ten plus five fifteen centimetre, fifteen plus five twenty centimetre. तो आंसर कितना आएगा, ट्वेंटी सेंटीमीटर। अब देखिए, या तो आप फॉर्मूला लगा लेंगे तो भी ट्वेंटी सेंटीमीटर आएगा, या आप ऑल साइड का सम करेंगे तो भी ट्वेंटी सेंटीमीटर आएगा। तो जिसको फॉर्मूले लर्न हैं तो वो फॉर्मूले से भी कर सकते हैं इस क्वेश्चन को, जिनको लर्न नहीं है तो वो इस तरीके से भी कर सकते हैं। ये सब में चलेगा, जिस भी फिगर का आपको पेरीमीटर निकालना है आप उसकी सारी साइड्स को ऐड कर दीजिए, पेरीमीटर आ जाएगा। तो उम्मीद है आपको समझ आया होगा। Thank you very much. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।